मैं पहले से मैं सभी को आश्वस्त करना चाहता हूँ सरकार छात्रों की हीतों को सुरखीत करने के लिए प्रतिबद्ध है पारदर्शीता के साथ हम कोई समझोता नहीं करेंगे विद्यार्थियों के हीत हमारी प्राथमिक्ता है किशी भी किमत पर उसके साथ समझोता नहीं होगा नीट परिक्या की समंद में हमें बिहार सरकार की और से हम लोग लगातार संपर्क में हैं और पार्टना से हमारी पास कुछ जानकारी भी आ रही है आज भी कुछ अर्चा हुई है उसकी डीटेल रिपोर्ट पाटना पुलीस उस घटना की तहत तक जा रही है अंतर तक जा रही है उनके पास भी कुछ जानकारी आई है इस सब आपकी सामने भी है और डीटेल रिपोर्ट जल्दी ही वो भारत सरकार को भेजेंगे प्राथमिक जानकारी के अनुसार कुछ एरर स्पेसिपिक रिजियन में सिमीत है मैं आपको विश्वास दिलना चाहता हूँ पुक्ता जानकारी आने पर दोसियों को कड़ी से कड़ी उनके उपर कारवाही की जाएगी NTA हो या NTA में कोई भी बड़ा विक्ति हो जो इसमें दोसिय पाये जाएगा इसके खिलाब सक्त कारवाही की जाएगी इस पूरे प्रकरण में सर्वोज और प्राथमिक्ता विद्यार्थियों की भविश्य को दी जाएगी मैं आपको यह भी शूचित करना चाहूंगा सरकार एक हाई लेवल कमिटी गठन करने जा रही है जो इस बार प्रकरण में NTA की समंद में मैंने पहले भी कहा है NTA की समंद में कई विशे समने लाया है NTA की स्ट्रक्चर NTA की फंक्शनिंग एक्जामिनेशन प्रोशेस ट्रांस्परेंशी और डाटा सिकूरिटी प्रोटोकल को और इंप्रूब करने के लिए उस उच्चास्तेरिया कमिटी से रेकॉमेडेशन अपिक्खीत रहेगी हम जीरो एरोर की परिक्ष्या की लिए प्रतिवद्द्द है हमारी सरकार ने 2024 में पहली बार Public Examination Prevention of Unfair Means Act को भी लाया है विद्द्द्द्द्द्द्द्द हमारी देश की भविष्या है मैं सभी से अनुरोद करता हूँ इस सम्मेदन से लिशू पे किसी भी तरह की अपवाप फेलाने का कोशिश ना किया जाए या सारे चीजों को राजनितिक दिरिश्चे से देखा ना जाए मित्रों फिरंतम में मैं आपकी श्वयोग चाहता हूँ देश की इलाकों विद्यार्थियों की जो ग्रामीन गरीब मेदा भी विद्यार थी नीट की परिख्या में अच्छे नंबर के साथ अच्छे रैंक में खड़े हैं आइसोलेटेड घटना के लिए उनकी क्यारियर को होस्टेज में ना रखा जाए मैं फिर अस्वस्ट करता हूँ सरकार किशी भी गुनेगार को किशी भी सुधार के लिए हम तयार है किशी भी गुनेगार को हम छोड़ेंगे नहीं कड़ी से कड़ी कारवाई होगी कारवाई के लिए सारे पुपता प्रमान तत्य एक लीगाल अन लॉजिकल एंड की एक वारियता रहती है आवशक्ता रहती है इस पे सरकार गंभीरता से सारा विश्यों को लिया है मैं आप सभी का शरी होग काम ना करता हूँ थैंक यू सर हम कुछ क्वेस्टेंस लेंगे यहां लेफ्ट से शुरू करते हैं नमबर टैन आप अपना नाम और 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 इसेशन प्लीज वताएं तब शुरू करें थैंक अपने का है लेवल कमिटी बनाई गई है कि अपने कल यू जी सी नेट इसस्पिशन में चैनल कि शायद उस एक्जाम की इंट्रिटी कंपरमाई हो गई हो the initial or rather the preliminary inquiry of Bihar Police shows that one candidate has confessed कि मुझे एक रात पहले पेपर मिला मैंने solve किया और जवाब रटे गए so would you just based on that suspicion or indication also want you know cancel UGC sorry NEET UG एक है दो दो प्रशना आपने रखे हैं एक तो मैं आपको अश्वस्त करता हूँ समाज जिवन के आज की दिनों में भारत की जो विश्वशनियता बनी है उसको बरकरा रखने के लिए समाज जिवन के experts को involve करते हुए टेकनोक्राट्स, साइन्टीज, एजूकेशन आलिमिनिस्टेटर, एकेडेमिशियन्स, शाइकोलोजिस, इस सभी प्रकार की बैकग्राउंड की लोगों को एकठा करते हुए एक सरकार इफेक्टिव कमिटी बनाएगी, उनकी कमिटी की रेकोमेंडेशन से एंटीय को सुध नहारा जाएगा, नया रूप दिया जाएगा, जल्दी ही हम उस कमिटी को नोटिफाइ करेंगे, आपने नेट यूजीशी की बारे में कहा, कोई टेंटेटिव नहीं था, कल मैं जब हमारी यूजीशी चेर्मेन को ग्रिह विभाग की होम मिनिस्ट्री की I-4C एजिंसी जो विशेश करके साइबर क्राइम को ट्राकिंग करने के लिए बनी है, उन्होंने तीन बजे एक जानकरी दी, कि इस इस प्रकार की डार्क नेट में कोश्चिन आ गिया है, उस कोश्चिन को हमने एंटिय की जो ओर्जिनल कोश्चिन सा उसके साथ टैली करव जब हम स्पष्टो होगे कि वो डार्क नेट में जो कोश्चिन है, वो इउजीशी नेट की ओर्जिनल कोश्चिन के साथ मिलता है, तत्क्राथ हम लोगों ने निर्णे किया, इसके उपर एक उच्चस्तरी अनुसंदानु शीविय इंक्वारी हो, क्योंकि इन दिनों में ट टेलिग्राम की जो शरीत रहे, उसको एक उच्चस्तरी अनुसंदान के बिना उसकी ट्राकिंग करना आपने आप में एक चुनोती है, आप उसकी बारे में जानते हैं, हमने तत्क्राथ निर्णे किया कि इस परिक्ष्या कंपरमाईज हुई है, उसको स्थगित किया जाए, और जल्ली हमने उसी में भी कहा है कि जल्ली हम नया तिथी के साथ आएंगे परिक्ष्या करने के लिए, जा रहां नीट की सवाल है, नीट में मैं उसको कोई अच्छी बात नहीं मानता हूँ, लेकिन मैं फिर बिनमरता से कहना चाहूँगा, जो लाखो मेदावी विद्यार ति बहुत महनत से उस परिक्ष्या को उतिर्न हुए हैं, उनकी भी हितों को हमें ध्यान देना है, जैसे मैंने कहां, मैंने प्रारमीक सुचना में कहां कि पटना पुलिस की काम सरहनिय है, एक आइसोलेटेट घटना को उन्होंने राउंड अप कर पाया है, कुछ जानकरी औ और भी आना बाकी है, इसलिए उसको फाइनल कारवाई भी हम जल्दी कर देंगे, उस अनुशन्दान को हम पुक्ता करना चाहते हैं, हम उनकी अनुशन्दान से संतुष्ट हैं, बारत सरकार की अधिकारी और विहार पुलिस की वरिष्ट अधिकारियों की निरंतर बारतला हो रही है, यह दोनों घटना की बैग्राउंड और चरीत्र दोनों की अलग है, और हम फिर कहना चाहेंगे, लाकों विद्यारिक्यों की, मेदावी विद्यारिक्यों की, गरीव विद्यारिक्यों की हितों की बात है, हम ऐसे कुछ ना करें, जहां हमारी देश की भविष्य क कटगेरे में आ जाए